सो हाय एवरीवन, तो स्टूडेंट्स आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Subject and Verb Agreement का पार्ट टू, राइट। इससे पहले हमने एक पार्ट डिस्कस किया था Subject and Verb Agreement का, इनके अग्रीमेंट्स के बारे में हमने बात की थी कि सब्जेक्ट और वर्ब के uh, बीच में जो है कुछ अग्रीमेंट्स हुए थे। जैसे फर्स्ट अग्रीमेंट आपको बताया था कि every subject has to take its verb and every verb has to take its subject, right. Her verb का अपना एक सब्जेक्ट होता है और हर सब्जेक्ट की अपनी एक वर्ब होती है। ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसके मैंने क्वेश्चंस भी आपको करवाए थे प्रैक्टिस फर्स्ट सेशन में। और सेकंड जो इनका अग्रीमेंट हुआ था that singular subject has to take singular verb and plural subject has to take plural verb. Singular nature का सब्जेक्ट होता है तो उसके साथ सिंगुलर वर्ब को लिखा जाता है, और जब प्लूरल सब्जेक्ट होता है हमारा तो उसके साथ प्लूरल वर्ब को लिखा जाता है। अब हम पहले कुछ, मैंने आपको लास्ट सेशन में अगर आपको याद हो तो हमने कुछ थियोरेटिकली मैंने आपको बोला था कि स्क्रीनशॉट ले लीजिए, राइट। तो पहले कुछ आपको पॉइंट क्लियर कर देता हूं, आफ्टर that हम क्वेश्चंस के ऊपर आते हैं। तो बोला two subjects joined by and will always take a plural verb, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है, जब भी एंड कंपाउंड कंजंक्शन दो सब्जेक्ट्स को ज्वाइन करती है तो उसके साथ हमेशा जो वर्ब लगती है वो प्लूरल लिखी जाती है, ठीक है। जैसे बोल रहा है the doctor and nurse, the doctor and nurse work together. अब इस सेंटेंस की जो वर्ब है वो क्या है, वो है वर्क, ठीक है। अब आपको एक छोटा सा पॉइंट यहां पे क्लियर कर देता हूं। जब हम नाउन चैप्टर के अंदर, जब हम नाउन चैप्टर के अंदर सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म करते हैं, सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं, तो इसमें क्या होता है कि सिंगुलर में एस नहीं आता है और प्लूरल में एस आता है। मतलब बॉय का प्लूरल आपसे पूछा जाए, बॉय का प्लूरल क्या होगा, तो ऑब्वियस ही बात है बॉय का प्लूरल क्या हो जाता है जी, बॉयज, ठीक है। बुक का प्लूरल बुक्स, गर्ल का प्लूरल गर्ल्स, ऐसे बनते हैं। लेकिन जब हम वर्ब चैप्टर को करते हैं, जब वर्ब के सिंगुलर प्लूरल फॉर्म किए जाते हैं, तो यहां पे बिल्कुल डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। यहां सिंगुलर में एस लगता है, राइट्स, और प्लूरल में एस नहीं लगेगा। तो कहीं ना कहीं जब नाउन और वर्ब के सिंगुलर प्लूरल फॉर्म किए जाते हैं तो इनका ऑपोजिट कॉन्सेप्ट है। नाउन में सिंगुलर में एस नहीं आता है, प्लूरल में एस आता है, जबकि वर्ब में सिंगुलर में एस आता है। ही राइट्स, she goes, ऐसे बोलते हैं ना। दे प्ले, दे प्लूरल है तो प्ले आएगा। यही यहां पे बोल रहा है वर्क, वर्क मतलब इसमें एस नहीं लगा तो प्लूरल में एस लगता नहीं है वर्ब में। सो the doctor and से कम कंबाइन हो रहा है, द डॉक्टर एंड नर्स, तो इसलिए वर्ब लगी यहां पे प्लूरल, यही इस रूल में बोल रहा है, राइट। रूल नंबर थर्ड थोड़ा अलग है concept, but two nouns joined by and, बोले लेकिन बोल रहा है दो नाउन जब एंड से कंबाइन होते हैं और अगर फर्स्ट नाउन से पहले आर्टिकल प्रोसीड हो, फर्स्ट नाउन से पहले तो आर्टिकल आए लेकिन सेकंड से पहले आर्टिकल नहीं आए। मतलब जो दो नाउन है उसमें पहला जो नाउन है उससे पहले तो आर्टिकल दे रहा है आपको, लेकिन जो सेकंड नाउन होगा उसके साथ आर्टिकल नहीं दिया होगा। तो लास्ट में बोला है so both nouns represent the same person, फिर वो एक ही पर्सन रिप्रेजेंट होता है, उनको हम दो नहीं अज्यूम करते, इसलिए वर्ब बोल रहा है सिंगुलर लिखी जाती है। एग्जाम्पल्स आप पढ़ सकते हैं।
चेयरमैन एक नाउन है, राइट, यहां पे डायरेक्टर भी एक नाउन है। अब चेयरमैन से पहले द आ रहा है लेकिन डायरेक्टर से पहले नहीं आ रहा है, तो जो चेयरमैन है वही डायरेक्टर है, राइट। अब जो चेयरमैन है वही यहां पे डायरेक्टर है, इसलिए आगे लिखा हुआ is arriving, मतलब सेम पर्सन रिप्रेजेंट होता है, ऊपर लिखा है, पढ़ सकते हैं आप, both nouns represent the same person so a singular verb is used, right. तो चेयरमैन जो है वही डायरेक्टर है, इसलिए इज लग रहा है, यहां पे इज को आप अंडरलाइन कर सकते हैं। सेकंड में बोल रहा है अ फ्रेंड एंड कलीग, मतलब जो आपका फ्रेंड है, जो दोस्त है वही कलीग है, तो साथ में भी काम करता है, is getting married, right. तो फर्स्ट नाउन से पहले आर्टिकल प्रोसीड हो रहा है, सेकंड नाउन से पहले आर्टिकल प्रोसीड नहीं हो रहा है, ठीक है। तो मतलब एक ही पर्सन अज्यूम करना है और वर्ब हमेशा इस केस में आपको सिंगुलर लिखनी है। लेकिन अगर मैं यहां से ऐसे यहां पे बोल देता हूं the chairman and the director, right, अगर दोनों ही नाउन से पहले आर्टिकल प्रोसीड हो तो फिर वो दो अलग इंडिविजुअल बनते हैं और फिर वर्ब हम प्लूरल लिखते हैं। अगर इसी सेंटेंस को मैं ऐसे बोलूं the chairman and the director, फिर आ आएगा, right. A friend and a colleague are getting married, ठीक है, तो फिर वो इंडिविजुअल अलग हो जाएंगे। लेकिन ये मैंने आपको अलग बात बता दी, ठीक है, कि आपको ऐसे ध्यान रखना है कि दोनों नाउन के साथ आर्टिकल दिया हो तो दो बंदे मानने हैं, वर्ब प्लूरल लिखनी है, दो है तो प्लूरल वर्ब आएगी, ऑब्वियस है। और अगर फर्स्ट नाउन के साथ आर्टिकल लगा रहा है, सेकंड नाउन के साथ नहीं दे रहा है, तो फिर एक ही पर्सन रिप्रेजेंट होता है, वर्ब हमेशा आपको सिंगुलर लिखनी होती है। पॉइंट नंबर फोर, ठीक है, रूल नंबर फोर पे आ जाते हैं। बोल रहे if two subjects are joined together by as well as, with, along with, together with, besides, in addition to, and not, rather than, the verb will act according to the main subject. तो ये जितने भी यहां पे लिखे हैं, as well as है, with है, along with है, right, together with है, besides है, in addition to है, इसके अंदर और भी आ जाते हैं, like आ जाता है, unlike आ जाता है, including आ जाता है, excluding आ जाता है, राइट। ये सारी ही प्रेपोजिशंस होती हैं, ठीक है। तो बोला है जब दो सब्जेक्ट्स को ये सारे वर्ड्स जोड़ते हैं, एंड नहीं जोड़ता, ठीक है, एंड कंजंक्शन है, ये सारी प्रेपोजिशंस है, जैसे कि एज वेल एज है, ध्यान रखना आपने, एट नाइन टेन वर्ड्स हैं ये prepositions, with, along with, together with, as well as, right. फिर आपका in addition to, besides, besides आपने पढ़ा होगा एक प्रेपोजिशन होती है, जैसे I have one more pen besides this one, तो एडिशन कर रहा है बिसाइड्स, एडिशनल वर्ड्स होते हैं, एडिशन करते हैं बेसिकली, राइट। इसमें आपने लाइक और अनलाइक का ध्यान रखना है, इंक्लूडिंग और एक्सक्लूडिंग का भी ध्यान रखना है, राइट। तो जब भी ये बोल रहा है कि ये वर्ड्स मतलब ये प्रेपोजिशंस दो सब्जेक्ट्स को ज्वाइन करती हैं, तो the verb will act according to the main subject. जैसे यहां बोल रहा है स्टूडेंट्स, as well as the teacher, right. अब यहां पे दो सब्जेक्ट आ गए, students as well as the teacher. वैसे ये रूल बुकिश रूल है ये, ठीक है, बुक्स में ऐसे लिखा होता है, पर वैसे ये रूल गलत है। क्यों? क्योंकि प्रेपोजिशन के बाद सब्जेक्ट आता ही नहीं है। तो ये जो लिख रहा है ना if two subjects are joined, तो ये रॉन्ग लिखा हुआ है, क्योंकि प्रेपोजिशन यहां पे एज वेल एज प्रेपोजिशन है, राइट। और इस प्रेपोजिशन का ये बेसिकली अगला जो पार्ट है ये इसका ऑब्जेक्ट है। प्रेपो के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट आते हैं। तो जो इस पॉइंट में, क्योंकि बुक्स में ऐसे लिखा होता है when two subjects are joined by with, along with, together with, जबकि जो सेकंड वाला the teachers है यहाँ पे, ये तो सब्जेक्ट है ही नहीं, ये तो इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, राइट। तो टीचर के अकॉर्डिंग यहाँ पे आर नहीं आएगा, मतलब इज नहीं आएगा, सॉरी, बल्कि स्टूडेंट्स यहाँ पे जो पहला होता है वही मेन सब्जेक्ट होता है। आपको एक ही पॉइंट ध्यान रखना है कि जब प्रेपोजिशन दो चीजों को कंबाइन करती है तो प्रेपोजिशन के बाद आने वाली चीज उसका ऑब्जेक्ट होता है, उससे पहले उसका सब्जेक्ट होता है। तो जो सब्जेक्ट होता है वही मुख्य होता है, Subject Verb Agreement होता है, ऑब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट हमने कभी पढ़ा नहीं। तो इसीलिए यहां पे आगे क्या लिख रहा है, आर। दूसरे में देखो, he as well as his brothers. अब his brothers यहां पे ऑब्जेक्ट है, तो ही के अकॉर्डिंग क्या लिख रहा है, इज। तीसरे में I as well as he, अब देखो आई के अकॉर्डिंग क्या लिख रहा है, एम। तो यहां पे आई मुख्य सब्जेक्ट है, ही मुख्य सब्जेक्ट है, स्टूडेंट्स आपका मेन सब्जेक्ट है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ये सारे एडिशन शोइंग कनेक्टर होते हैं, with, along with, together with, in addition to, besides, like, unlike, including, excluding, all are additional addition showing conjunctions basically. तो इस केस में हमेशा ही पहले को मेन सब्जेक्ट मानना है और अगली वर्ब को लगाना है, इसी पे आपको एरर देगा। रूल नंबर फाइव, बोले two singular subjects joined by or or nor will take a singular verb. जब तो दो सिंगुलर सब्जेक्ट्स और और नॉर से ज्वाइन होते हैं तो वर्ब सिंगुलर आती है। अ डॉक्टर और अ नर्स, because ये जो और होता है ये एक ऑल्टरनेटिव कंजंक्शन होती है। और is a alternative conjunction, मतलब ये ऑल्टरनेट होता है, है ना। और के थ्रू हम ऑल्टरनेट को बताते हैं, या तो डॉक्टर या तो नर्स, मतलब इनमें से एक ही है, एक ही है तो फिर इजी आएगा, ऑब्वियस है। लेकिन बोल रहा है if sentence begins with, अगला पॉइंट है, if sentence begins with each, every, everyone, everybody, someone, somebody, no one, nobody, anybody, anyone, none and one. ये हमेशा ध्यान रखना स्टूडेंट्स, ये कुछ ऐसे वर्ड्स आप देख रहे हैं यहाँ पे जो बडी पे एंड हो रहे हैं, कुछ ऐसे वर्ड्स आ रहे हैं जो वन पे खत्म हो रहे हैं, जैसे समवन, नो वन, एनीवन, ये वन पे एंड होते हैं। समबडी, एनीबडी, एवरीबडी, ये बडी पे एंड होते हैं।
है ना। तो समथिंग, नथिंग, ये थिंग पे एंड होते हैं। थिंग वाले नॉन लिविंग को रेफर करते हैं, बडी वन वाले लिविंग को रेफर करते हैं। तो बोल रहा है इनके साथ अब सिंगुलर वर्ब इज यूज्ड। क्यों सिंगुलर वर्ब लगती है? क्योंकि ये सारे जितने भी इंडेफिनेट प्रोनाउंस बोलते हैं इनको, ये जो लिखे हैं यहाँ पे, ये बेसिकली हमेशा एक ही होते हैं, इनको कभी भी दो मानने की गलती मत करें। मतलब ये प्लूरल में नहीं काउंट करने आपने, इनको हमेशा अजम्पशन क्या लगानी है आपने, ही की, एक मान लेना है इनको। जब ये ही है तो ऑब्वियस है इजी आएगा, है ना। जैसे बोल रहा है each of the students is present. अब बच्चा सोचेगा कि the student शायद प्लूरल है, इसके अकॉर्डिंग आर आना चाहिए, आर दे सकता है एरर, जबकि फिर से वही बात आ गई, प्रेपो है, ये इसका ऑब्जेक्ट आ गया, ऑब्जेक्ट आ गया तो सब्जेक्ट हमारा ईच है, ईच के साथ इज लगता है, ईच is present. जैसे मैं बोलता हूं each boy is happy, each boy is happy means all boys are happy. हालांकि इसका अंडरस्टूड मीनिंग यही निकल के आता है all boys are happy, but जब हम ईच इंडेफिनिट प्रोनाउन के साथ सेंटेंस बनाएंगे तो हम वर्ब हमेशा ही वहां पे सिंगुलर लिखेंगे, वहां पे प्लूरल वर्ब को नहीं लिखा जाता। जैसे यहां पे बोल रहा है वन ऑफ, ऑफ प्रेपो है, ये इसका ऑब्जेक्ट आ गया, पार्टिसिपेंट्स में से वन की बात कर रहा है, वन is missing, तो ऐसे बोलेंगे ना one, one boy is missing, one boy या वन बुक इज मिसिंग, है ना, फ्रॉम this shelf, इस सेल्फ से जो है एक बुक मिसिंग है, या लाइब्रेरी से एक बुक मिसिंग है, तो वन बुक इज मिसिंग या वन इज मिसिंग, तो वन ही बना ना सब्जेक्ट, तो वन के अकॉर्डिंग is से ही लगा हुआ है। आगे देख लो, indefinite pronoun such as someone, ये सेम वही रूल है, सिर्फ एग्जांपल डिफरेंट है। समवन, समबडी, नोबडी, है ना, ये सारे लिखे हुए हैं। Always take a singular verb, ये ध्यान रखना, always take a singular verb, इन सबके साथ कौन सी वर्ब लगाई जाती है, singular. Each of my friends, अब देखो यहां पे ऑफ के बाद ये इसका ऑब्जेक्ट है, ईच सब्जेक्ट है, ईच सब्जेक्ट है तो क्या लिख रहा है, कॉल्स, या each boy and each girl, है ना, तो ईच, ईच के अकॉर्डिंग यहां पे हैज, यहां पे वन मस्ट टॉलरेट वंस। अब ये जो वन होता है इसका जो पोजेसिव प्रोनाउन होता है वन का, वो प्रोनाउन चैप्टर में हमने पढ़ा था कि one, one, once, one self, जैसे आई, मी, माई, my self, है ना, ऐसे इस टेबल को फॉर्म करते हैं केसेस को। तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है यहाँ पे कि वन के साथ क्या लिखा जाता है, वंस लिखा जाता है, ठीक है जी। पॉइंट नंबर एट, लेकिन ध्यान रखना आपने कुछ ऐसे इंडेफिनिट प्रोनाउंस भी होते हैं स्टूडेंट जो प्लूरल को रेफर करते हैं, उस पे बेस्ड है ये रूल। जैसे बोला indefinite plural pronouns like all है, सम है, पार्ट है, मेजोरिटी है, परसेंटेज है, फ्रैक्शन है, सेवरल है, फ्यू है, बोथ है, मेनी है। तो मेनी तो प्लूरल ही होता है ना, मेनी तो सिंगुलर रेफर नहीं करता, ऑल भी प्लूरल है, ऑल बॉयज आर प्रेजेंट, ठीक है, all boys are present in the class, right. तो इन सब के साथ हमेशा ऑब्वियस है प्लूरल ही वर्ब आएगी क्योंकि सारे प्लूरल हैं। Both of the books require, ये वर्ब है, देखो एस नहीं लगा रहा। Several of the fielders regularly run, runs नहीं लिख रहा क्योंकि रन्स तो तब लिखेंगे ना जब सिंगुलर सब्जेक्ट होगा, जैसे ही रन्स, she runs, लेकिन they run, we run, दे और we plural है तो रन आएगा। उसी तरह से सेवरल ऑफ द फील्डर्स की बात कर रहा है, ठीक है, तो regularly run for four, four, four और फाइव किलोमीटर अ डे, ऐसे बोल रहे हैं। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चंस पे। ये क्वेश्चंस वैसे मैंने आपको होमवर्क दिया था अगर आपको याद होगा, लेकिन अब इनके आंसर हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं कि किसका सवाल, किस सवाल का उत्तर क्या होगा। ठीक है जी, पहला क्वेश्चन बोल रहा है one of the pupils in a class dash a car. आपको बताना है ओन आएगा ओन्स आएगा, तो ऑब्वियस है फिर से वही पॉइंट आ गया, one of is a prepo, the pupils is the object of this particular preposition, right? So one of the pupils, pupils में से एक की बात हो रही है, एक की बात हो रही है तो ऑब्वियस है ओन्स आएगा, क्योंकि सब्जेक्ट का जो नंबर बन रहा है, सब्जेक्ट जो है हमारा वो सिंगुलर नेचर का सब्जेक्ट है, इसलिए फिर ही ओन्स होता है, she owns होता है। So one of the pupils में से आउट ऑफ मेनी प्यूपल्स किसी एक की बात हो रही है, इसलिए वहां पे ओन्स आएगा, राइट। अब देखो सेकंड सेंटेंस में कभी गलती नहीं करनी है कि आपने सिर्फ इतना पढ़ा और वहां पे आगे आर लगा दिया। अब सिर्फ आप इसी को देखोगे the Lions तो आप तो बोलोगे सर ये तो प्लूरल है, लेकिन आपको थोड़ा आगे देखना पड़ेगा कि an interesting book, actually this is the name of the book. आप देखो यहां टी कैपिटल है, एल कैपिटल है, ओ कैपिटल है, टी कैपिटल है, ई कैपिटल है। जब भी ऐसे कैपिटल लेटर्स में कुछ लिखा होता है ना, वो हमेशा ही प्रॉपर नाउन्स होते हैं। Proper nouns are always written with capital letters. फिर इसमें नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस आ जाता है, यूनाइटेड स्टेट्स है ना, name of the organisations, movies के टाइटल्स नेम है ना, जैसे मालगुडी डेज सीरियल था, मालगुडी डेज, डेज दे के आर थोड़ी आएगा, इज आएगा, है ना, is an interesting, was an interesting serial, बहुत पहले आता था। सारे लेटर कैपिटल हैं इसलिए प्रॉपर नाउन है, एक ही किताब की बात कर रहा है तो आंसर होगा इज। ठीक है जी, सेकंड में इज आएगा। The lions of the east, ये पर्टिकुलर एक बुक का नाम है, तो कभी भी बुक का नेम आ जाए, मूवीज के टाइटल का नेम आ जाए, ऑर्गेनाइजेशंस के नेम्स आ जाए, इनके साथ वर्ब सिंगुलर लिखी जाती है। थर्ड बोल रहा है एप्पल पाई एंड कस्टर्ड। हालांकि हमने छोटी क्लासेस से तो यही पढ़ा है कि एंड एक कंपाउंड कंजंक्शन होता है, उसके साथ हमेशा ही प्लूरल वर्ब को लिखा जाता है, राम एंड श्याम आर, है ना, ऐसे बोलते हैं। लेकिन यहां पे कॉन्सेप्ट थोड़ा अलग है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये डिश होती है थोड़ी सी, है ना, अगर इनको आप एज ए डिश यूज कर रहे हो, जैसे कि ब्रेड एंड बटर, ठीक है, जैसे आप बोलते हो टी एंड biscuits. चाय के साथ लोग बिस्किट्स लेते हैं, ब्रेड के स्लाइस के ऊपर बटर लगा के खाते हैं, तो ये प्रोडक्ट एक बनता है। जैसे कड़ी चावल होता है, rice and curry, rice and curry है ना, फिश एंड चिप्स, ये सारी डिशेस के नाम है, ध्यान रखना आपने। Bread and butter, tea and biscuits, rice and curry, fish and chips, fish के साथ लोग चिप्स खाते हैं, ठीक है, एप्पल पाई एंड कस्टर्ड, तो इनके साथ कभी भी वर्ब आपने प्लूरल नहीं लगानी, सिंगुलर लगानी है। इज आएगा, वॉज आएगा, तो यहाँ पे आंसर is होगा, आर नहीं होगा। ये नहीं मत देखना कि एंड आ रहा है तो कहीं आर कर दिया, रॉन्ग हो जाएगा। So apple pie and custard is my favourite dish होगा, ना कि आर my favourite dish होगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ। फोर्थ बोल रहा है टेन किलोमीटर्स। अब थोड़ा ये बड़े लेवल की बातें होती हैं, आपको ध्यान रखना है। टेन किलोमीटर्स आ जाए, टेन डिस्टेंस की बात हो, टेन किलोमीटर्स हो, टेन माइल्स दिया हो, तो देखने में तो ये प्लूरल है, जैसे टेन बॉयज आर प्लेइंग, तो तो आर बोलेंगे, लेकिन इसको एक यूनिट मानते हैं, इसको एक यूनिट कंसीडर करते हुए वर्ब हमेशा ही आपको सिंगुलर लिखनी होती है। Ten kilometres is is a long way to walk, right, या फाइव या two kilometres is not a long way, right. तो हमेशा इसके साथ वर्ब को सिंगुलर लगाना है, तो यहां पे इज आएगा, ठीक है जी। उसके बाद फिफ्थ बोल रहा है मोहन एज वेल एज, ये वही रूल है जो अभी पीछे बताया। तो पहला मुख्य सब्जेक्ट मोहन है, यहाँ पे ये प्रेपो है, ये इसका ऑब्जेक्ट है, Mohan is the subject here, so Mohan के अकॉर्डिंग आएगा वॉज, वर नहीं आएगा, ठीक है जी। नीदर जॉन नॉर you, अब ये जो कॉन्सेप्ट है, ना तो जॉन ना ही तुम, अब यहां पे क्या आएगा, वॉज आएगा, वर आएगा। तो आपको एक मैं पॉइंट दिखा देता हूं आगे, इसी पीपीटी में मेंशन्ड होगा, ठीक है। इसको बेसिकली बोलते हैं ये, this is called rule of proximity apply होता है। प्रॉक्सिमिटी का मीनिंग होता है स्टूडेंट्स नियरनेस, नजदीक, ठीक है। जैसे मैंने बोला ऐसे, इधर यू और ही टू ब्लेम। अब आपको देखना है इधर, अगर मैं यू को मानूंगा सब्जेक्ट, अगर ये सब्जेक्ट है तो फिर इसमें आर आएगा, you are to blame. अगर यहां और लगा दिया, ऑल्टरनेट लगा दिया, अगर इसको सब्जेक्ट मानूंगा तो फिर इज आएगा। अब यहां इज ही आएगा, क्यों आएगा इज? क्योंकि इस वर्ब के जो नजदीक है ना वो ही है। अब ये नजदीक मतलब प्रॉक्सिमिटी, प्रॉक्सिमिटी मींस होता है नियरनेस, नजदीक। जो सब्जेक्ट वर्ब के नजदीक होता है उसके अकॉर्डिंग आपको वर्ब को लिखना पड़ता है, और ये पॉइंट आपको हमेशा याद रखना है, इन पांच के साथ लगता है और कहीं मत लगाना। कभी भी सेंटेंस में अकेला और आ जाए, कभी भी सेंटेंस में अकेला नॉर आ जाए, या आपको कोरिलेटिव कंजंक्शंस के तीन जोड़े याद रखने हैं, ईदर और, neither nor, not only but also, ठीक है। तो इन पांच सिचुएशंस में आपको रूल ऑफ प्रॉक्सिमिटी को फॉलो करना होता है। इसी को मैं ऐसे बोल दूं, ईदर ही और यू, फिर आर टू ब्लेम, क्योंकि यहां पे अब यू नजदीक हो गया, इंटरचेंज कर दिया मैंने। अब जैसे ये एरर है, ये वाला पूरे not only, अब not only का भी ध्यान रखना है, not only but also पे भी चलता है proximity. Not only you but also your father, तो you subject होगा या your father subject होगा? सब्जेक्ट तो दोनों ही है, बट नजदीक कौन सा है? नजदीक your father है, तो यहां पे बी में इज आएगा। सो I hope आपको ये बात समझ आ गई होगी, ठीक है। तो पीछे चलते हैं उस पर। अब इस पॉइंट पे था तो नजदीक यहां यू है तो वर आएगा, ठीक है जी, तो वर आ जाएगा। आगे सेवन एट नाइन, इधर शोभा और I am, क्योंकि इधर और के साथ भी यही रूल चलता है, ठीक है, तो यहां पे एम आ जाएगा। नीदर ऑफ देम, अब ये जो नीदर होता है, ईदर अकेला भी होता है, नीदर अकेला होता है, इनके साथ जब भी हम वर्ब लगाते हैं तो सिंगुलर ही वर्ब लिखते हैं, ध्यान रखना। ईदर और नीदर के साथ वर्ब सिंगुलर लिखी जाती है, तो यहां पे आ जाएगा वॉज, ठीक है जी। उसके बाद the council dash chosen its president, देखो यहां पे प्रोनाउन का केस it's लगा रहा है, है ना, तो इट्स लगा रहा है तो मतलब काउंसिल सिंगुलर अज्यूम कर रहा है, हैज आएगा। यही सेंटेंस ऐसे होता है, the council have chosen their president, pronoun का केस आगे देयर दिया होता है, T H E I R, तो फिर आप वहां पे हैव लगाते, ठीक है जी, तब हैव आता। Ten, eleven, twelve, two and two make four. The cost of all these articles, अब सब्जेक्ट यहां पे the cost है या ऑल these articles है, ये आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको बता दिया प्रेपो के बाद ऑब्जेक्ट लिखे जाते हैं। So all these articles is a qualifier. एक सब्जेक्ट होता है, वैसे तो आप इसको बोलोगे सर आपने बोला ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट भी आप इसको बोल सकते हो, इसका एक और नाम भी होता है, इसको क्वालिफायर भी बोलते हैं। क्वालिफायर इंग्लिश में एक ऐसा वर्ड होता है, qualifier is a word which gives us additional information about the subject, जो हमें सब्जेक्ट के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन देता है, लेकिन वर्ब कभी भी क्वालिफायर के अकॉर्डिंग नहीं लगाई जाती। तो ऑल these articles के अकॉर्डिंग कभी हैव मत कर देना। The cost, the cost has, right, all the students plural, तो फिर लर्न, प्लूरल आ गया ना, ऑल तो प्लूरल इंडेफिनिट प्रोनाउन है, फिर आपका उसमें लर्न आएगा। Thirteen, fourteen, fifteen, the quality of the mango, same वही बात है, the mangoes यहां पे क्वालिफायर है, राइट, the quality यहां पे सब्जेक्ट है, so the quality was not good, right. So each आ गया इंडेफिनिट प्रोनाउन, ईच के साथ सिंगुलर। ये तो आपको ऐसे ना आंख बंद करके करने पड़ेंगे, मतलब फिर आपकी मीन्स एक्यूरेसी है, क्योंकि आप जानते हैं each, every, everyone, everybody, somebody, everyone, someone, no one, anyone, सारे सिंगुलर होते हैं। Iron as well as coal is, राइट। 16, 17, 18। Rain dash from the sky, rain fall from the sky या rain falls from the sky. तो यहां पे आपको ध्यान रखना है कि रेन सिंगुलर है तो इसके साथ फॉल नहीं आएगा, फॉल्स आएगा, ठीक है। The great poet and dramatist, आ गया वो कॉन्सेप्ट। अब पोएट के साथ आर्टिकल the लग रहा है, ग्रेट क्वालिफायर एडजेक्टिव डाल रहा है बीच में, यहां पे नहीं लगा रहा है, नहीं लगा रहा है तो एक ही है। जो महान कवि है वही ड्रामाटिस्ट है, वो कवि भी है ड्रामाटिस्ट भी है। The orator and statesman, the orator and statesman, यहां पे भी जाएगा क्योंकि आगे तो द दे नहीं रहा। अगर ऐसे होता the orator and the statesman तो फिर आप वहां पे आर करते, फिर वो दो इंडिविजुअल हो जाते, ठीक है जी। चलिए 19, 20, 21, नीदर ऑफ द फिल्म्स। अब फिल्म्स के अकॉर्डिंग वर नहीं लगाना आपने, आपको पता होना चाहिए नीदर ईदर, ये भी इंडेफिनिट प्रोनाउन की तरह वर्ब सिंगुलर ही लेते हैं, ठीक है। तो यहां पे आ जाएगा वॉज। उसके बाद the king with all his ministers, अब देखो यहां पे विद प्रेपोजिशन आ गई, ऑल his ministers इसका ऑब्जेक्ट आ गया, तो वर्ब इसके अकॉर्डिंग वर नहीं आएगा बल्कि the king के अकॉर्डिंग क्या आएगा, वॉज। आंसर क्या होगा स्टूडेंट्स, वॉज हो जाएगा। Every man, woman and child in the village dash wounded, right. अब देखो, अब बच्चा सोचेगा मैन आ रहा है, वुमेन आ रहा है, उनका बच्चा आ रहा है, तो बहुत सारे हो गए, तो लगा दो भाई यहाँ पे वर, जबकि कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पे एवरी है, एवरी इंडेफिनिट प्रोनाउन है जिसके साथ आप क्या लगाओगे, वॉज, ठीक है जी। 22, 23, 24, rice and curry is dish आ गई। He is one of the greatest leaders that, अब लीडर्स प्लूरल है यहां पे तो have. A number of students were. एक बात ध्यान रखना, दो कॉन्सेप्ट होते हैं ये, एक अ नंबर ऑफ होता है, एक द नंबर ऑफ होता है। तो अ नंबर ऑफ के साथ वर्ब लिखी जाती है स्टूडेंट्स प्लूरल, और ये जो द नंबर ऑफ होता है इसके साथ वर्ब लिखी जाती है सिंगुलर, ये आपको ध्यान रखना है। तो अ नंबर ऑफ है क्योंकि यहां पे, इसलिए हमने क्या लगाया, वर। 25 number question, the boy and the girl. अब ऑब्वियस है एंड यहाँ पे भी द लगा रहा है और यहाँ पे भी द लगा रहा है। अब जो लड़का है वही लड़की तो नहीं हो सकती, लड़का और लड़की तो अलग अलग है, अलग अलग है तो फिर गो आ जाएगा, ठीक है। सो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा, ठीक है। वर्ब अग्रीमेंट के क्वेश्चंस, एक ये आपको जो डिश वाला कॉन्सेप्ट बताया ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाता है, सीयूटी के एग्जाम में मतलब आ सकता है, ठीक है। और एक ये जो किलोमीटर्स, 5 किलोमीटर्स, 5 माइल्स, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है। और एक जो आपको मैंने रूल ऑफ प्रॉक्सिमिटी बताया, nearness, according to the near subject we have to put the right verb, मतलब जो, जो सब्जेक्ट वर्ब के नजदीक होता है उसके अकॉर्डिंग वर्ब लगानी है। एक ये वाला पॉइंट प्रॉक्सिमिटी वाला, और एक जो आपको मैंने इंडेफिनिट प्रोनाउंस के क्वेश्चन करे, ईच, एवरी, एवरीबॉडी वाले जितने भी सवाल यहाँ पे हमने करे, ठीक है, इनके साथ वर्ब हमेशा सिंगुलर लिखी जाती है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। और एक आपको ये जो प्रेपोजिशन वाला बताया कि जब दो चीजों को प्रेपोजिशन कंबाइन करती है, लाइक विद, Along with, together with, as well as, including, excluding, like, unlike, besides, in addition to, तो हमेशा पहला ही सब्जेक्ट मानना है आपने। फर्स्ट सब्जेक्ट होता है, क्योंकि जो बीच में प्रेपो आएगी उसके बाद जो लिखा जाएगा वो उस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्टिव केस होगा, ठीक है। तो वर्ब हमेशा फर्स्ट मेन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही आगे पुट की जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। So this is all about. इतना भी अगर आप करेंगे तो सीयूटी के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से Subject Verb Agreement का कोई भी कॉन्सेप्ट आप मिस नहीं करेंगे। So thank you very much, take care, see you.